Hello friends, welcome to my channel Vibrant Classes. दोस्तों हम लोग COMPUTER AWARENESS का स्टार्ट किए हैं, ठीक है, सीरीज। हम लोग डेली 40 से 50 क्वेश्चन करेंगे और जितने भी एग्जाम में कंप्यूटर का क्वेश्चन आता है वो बहुत सारे एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बैंकिंग से लेके JSSC से लेके SSC, CGL, railway, सारे के लिए आपको देखना बहुत, देखिएगा बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आपको काम आएगा, ठीक है। क्वेश्चन डायरेक्ट यहाँ से देखने को मिल सकता है आप लोग के लिए, खासतौर पर जो झारखंड सचिवालय का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कि कंप्यूटर का जो पार्ट है लगभग 20 क्वेश्चन का है, ठीक है। COMPUTER AWARENESS बहुत सारे बच्चे छोड़ के जाते हैं, यदि आप इसको करके जाते हैं तो शायद आपका रैंक अच्छा बन सकता है एग्जाम में और अच्छा, अच्छा खासा पोस्ट ले सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग डेली देखा कीजिए, डेली एक, अ, 40 से 50 क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। चलिए तो चलिए फास्ट, आज क्लास फर्स्ट होने वाला है कंप्यूटर का। चलिए हम लोग करते हैं क्लास को स्टार्ट बिना किसी देरी किए हुए। और आगे बढ़ने से पहले एक बार चैनल को जो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो नोटिफिकेशन आपको तक टाइम टू टाइम पहुंच सके, ठीक है। चलिए <coughs> चलिए first question, the word computer has been derived from which of the following language? Greek, English, Hindi, Latin. तो कौन सा वर्ड होगा इसका? डी, लैटिन वर्ड हो जाएगा, ठीक है। लैटिन क्या नाम था? Computer, C O M P U T A R A, ठीक है। कंप्यूटर से ड्राइव किया गया था लैटिन वर्ड। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। चलिए second question, input, output and processing device group together represent, क्या रिप्रेजेंट करता है? कंप्यूटर सिस्टम। दो का सेकंड आंसर हो जाएगा, फोर आंसर हो जाएगा कंप्यूटर सिस्टम। चलिए आगे देखते हैं। Which of the following is the correct order of the four major function of a computer? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 3 नंबर का, ठीक है। क्वेश्चन उठ के आ गया यहाँ से, देखते हैं ऑप्शन बताते हैं आप लोग को, ठीक है। अभी चारों ऑप्शन देखेंगे तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए डायरेक्ट ऑप्शन देखते हैं, बाकी ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा। इसका आंसर 4 हो जाएगा, ठीक है। D is the right answer. क्या है? पहले इनपुट होगा, फिर प्रोसेस होगा, फिर आउटपुट होगा, फिर स्टोरेज होगा। क्या होगा? पहले इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट, स्टोरेज। तो 4 इज द राइट आंसर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट अपने आप में ये। चलिए, collecting the data and converting it into information is called, क्या बोलते हैं इसको? उसको बोलते हैं प्रोसेसिंग। क्या बोलते हैं? प्रोसेसिंग बोलते हैं इसको। चलिए आगे देखते हैं। Computer can not perform input, output, thinking, processing. तो thinking is the right answer. ये परफॉर्म नहीं करता कंप्यूटर, ठीक है। ये computer can not perform which of the following function, कौन सा फंक्शन कंप्यूटर परफॉर्म नहीं करता है? एडिशन, सब्ट्रैक्शन, बैक एक एक, डिवीजन। तो बैक एक एक नहीं करता, मतलब थ्री इज द राइट आंसर, ठीक है। 6 का part number, descriptions and number of parts order are example of control, output, processing, feedback. तो देखिए processing, processing is the right answer. Benefit of computer, क्या बेनिफिट ऑफ कंप्यूटर क्या, चार ऑप्शन देख लीजिए, तो इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा, ठीक। क्या है? Very fast and store huge amount of data, ठीक है। यही, यही बेनिफिट यही है, ठीक है, बाकी सब गलत है। चलिए, एक कलेक्शन ऑफ अनप्रोसेस आइटम्स, क्या एक कलेक्शन ऑफ अनप्रोसेस, देखिए एस बी आई पी ओ दो हज़ार पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन, ठीक है, बैंकिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये, यही सब क्वेश्चन उठ के एग्जाम में आते हैं, ठीक है, जितना छोटे मोटे एग्जाम रेलवे हो गया, जे एस एस सी हो गया, झारखंड के लिए, स्टेट पी एस सी के लिए, यहाँ से क्वेश्चन उठ के आते हैं कंप्यूटर का, ठीक है। एस बी आई पी ओ दो हज़ार पंद्रह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एक collection of unprocessed items is called data, उसको डाटा बोलते हैं, ठीक है। चलिए, which among the following cycles consist of input, processing, output and storage as its constituents, उसको बोलते हैं processing, output, input, storage, data. तो डाटा इधर राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए, is a data that has been organised and present in meaningful fashions, उसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं इंफॉर्मेशन। क्या बोलते हैं? Information is the data that has been organised and presented in meaningful fashion, इसको इंफॉर्मेशन इसको बोलते हैं, ठीक है। ग्यारह का चार हो जाएगा। चलिए, डाटा और information used to run the computer is called hardware, CPU, peripheral, none of this, तो नन ऑफ दिस क्या? डाटा और information use to run the computer is called software बोलते हैं इसको, ठीक है, सॉफ्टवेयर बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सॉफ्टवेयर नहीं है तो नन ऑफ दिस हो जाएगा। The steps and task needed to process data such as response to question और clicking on icon is called, ठीक है, इज कॉल्ड इंस्ट्रक्शंस। इसको क्या बोलते हैं? इंस्ट्रक्शंस बोलते हैं इसको। चलिए, the earliest calculating device is called, उसको क्या बोलते हैं? अर्लीस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, चौदह नंबर एग्जाम में आएंगे क्वेश्चन, ठीक है। The earliest calculating device is called abacus, क्या बोलते हैं? एबेकस, एबेकस बोलते हैं इसको। कब ईयर पूछा? सोलह सौ दो ईस्वी में, ठीक है, सोलह सौ दो ईस्वी में किसके द्वारा किया गया था? चाइना के द्वारा, ठीक है। क्या है द अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस, उसको बोलते हैं एबेकस, सोलह सौ दो ईस्वी में चाइना के द्वारा किया गया था। चलिए, abacus can perform addition, subtraction, multiplication, both one and two. तो जो एबेकस है वो क्या करता है? सिर्फ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के लिए था, ठीक है, बोथ मतलब four is the right answer, multiplication के लिए नहीं था ये, याद रखिएगा। Abacus can perform addition and subtraction. चलिए, the Napier's technology use for calculation is called neptology, bibologia, semiconductor, rhabdologia, ठीक है। तो rhabdologia is the right right answer, four is the right answer, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Pascaline is also known as, इसको क्या बोलते हैं? उसको क्या बोलते हैं? पैस्कलाइन का एडिंग मशीन, एबेकस, ठीक है। याद रखिएगा इसको, उसको बोलते हैं एडिंग मशीन। क्या बोलते हैं? Adding machine. Pascaline is also known as adding machine. सत्रह का दो हो जाएगा। Punched card were first introduced by Jacquards, J A C Q A R D, Jacquard. Punch card were first introduced by Jacquards.
Punch card is also called, देखिए R R B N T P C दो हज़ार, R R B N T P C दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन है ये। क्या आया था? Punch card is also called, इसको क्या बोलते हैं? होलरेथ कार्ड। देखिए पंच मतलब क्या होता है? होल करना चाहिए तो पंच होल होता है उसको, तो उसको बोलते हैं होलरेथ कार्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? होलरेथ कार्ड बोलते हैं। A is the right answer, three is the right answer, ठीक है, ए होलरेथ कार्ड। चलिए, which of the following is known as the father of computer? Father of computer किसको बोलते हैं? चार्ल्स बेबेज। किसको बोलते हैं? Charles Babbage father of computer बोलते हैं, सी, ठीक है। रही पूछ जाएगा क्वेश्चन कि फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, तो अलान ट्यूरिंग हो जाएगा, ठीक है, मॉडर्न कंप्यूटर का। देखिए S S C C G L दो हज़ार पंद्रह में आया हुआ है, U P P S C दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है फादर ऑफ कंप्यूटर। चलिए, who is known as the father of modern computer? तो देखिए फादर ऑफ कंप्यूटर पूछेगा तो चार्ल्स बेबेज हो जाएगा, और फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर पूछेगा तो अलान ट्यूरिंग हो जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मॉडर्न पूछेगा तो अलान ट्यूरिंग हो जाएगा। Analytical engine is developed by, किसके द्वारा? चार्ल्स बेबेज के द्वारा, ठीक है। Analytical engine developed during first generation of computer used as a, used as a counter wheels as a memory card, याद रखिएगा, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Analytical engine developed during first generation of computer used counter wheels as a memory unit. For the right answer. चलिए आगे देखते हैं। Tabulating machine was first electromechanical, electro electromechanical machine developed by, ठीक है, तो 24 का देखिए, 24 का फर्स्ट हो जाएगा, हरमन होलरेथ हो जाएगा, ठीक है, ये फर्स्ट हो जाएगा। Who among the following created the electronic discrete variable automatic computer EDVAC. देखिए ईडीवैक का फुल फॉर्म भी पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है, ईडीवैक क्या है? ईडीवैक, चलिए ईडीवैक क्या है? Electronic discrete variable automatic computer. क्या है? Electronic discrete variable automatic computer EDVAC बोलते हैं। With a memory to hold both stored program as well data, उसको क्या बोलते हैं? तो इसका देख लीजिए, इसका न्यूमन हो जाएगा, ठीक, न्यूमन, ईडीवैक न्यूमैन से याद रखिएगा आप लोग। चलिए, the first computer which provide storage is called, उसको क्या बोलते हैं? The first computer which provide storage is called EDSAC, EDSAC बोलते हैं इसको, याद रखिएगा, ठीक है। ईडीसेक का फुल फॉर्म पूछ सकता है, ठीक है। ईडीसेक का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक्स डिले, ईडी मतलब electronic delay storage automatic calculator. क्या है? Electronic delay storage in automatic calculator, उसको बोलते हैं ईडीसेक बोलते हैं। तो याद रखिए फर्स्ट कंप्यूटर है विथ प्रोवाइड स्टोरेज, इसको ईडीसेक। चलिए, name the first general purpose electronic computer, uni UNIVAC बोलते हैं इसको। First general purpose electronic computer UNIVAC. UNIVAC का फुल फॉर्म पूछा हुआ आरआरबी एनटीपीसी बहुत बार पूछा गया था इस बार, ठीक है, और बैंकिंग में बहुत ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो यूनिवैक का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। क्या होता है? यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर यूनिवैक का फुल फॉर्म है।
चलिए, computer size was very was very large in first, second, third, fourth. कौन सा जनरेशन में बहुत बड़ा था? तो ऑब्वियस बात है फर्स्ट जनरेशन में होगा, क्योंकि शुरुआत किया गया था उस टाइम, ठीक है, फर्स्ट जनरेशन में, तो उसमें बहुत ज़्यादा मतलब लार्ज था कंप्यूटर का साइज, ठीक है। तो अट्ठाईस का फर्स्ट हो जाएगा, first generation. First generation computer were based on, देखिए फर्स्ट जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन में क्या वैक्यूम थे, था, इसका आंसर फोर हो जाएगा। फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर वैक्यूम था, ठीक है। और सेकंड जनरेशन कंप्यूटर क्या था? ट्रांजिस्टर था। और थर्ड जनरेशन कंप्यूटर आईसी था, इंटीग्रेटेड सर्किट, याद रखिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये अपने आप में, बहुत ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है ये। First generation vacuum, second generation transistor और थर्ड जनरेशन आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। जो फर्स्ट जनरेशन वैक्यूम ट्यूब था इसका था 1940 से 1956, ठीक है। अरे सेकंड में क्या था? छप्पन से इकहत्तर, ठीक है। इसमें बहत्तर से बहत्तर से छिहत्तर, जितना भी उसके बाद देख लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन में जो भी आएगा। चलिए, computer built before the first generation computer was mechanical, electromechanical, electrical, electronics. याद रखिएगा electromechanical, B the second is the right answer. चलिए आगे देखते हैं अब। First generation computer used as a, देखिए फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर जो वैक्यूम ट्यूब यूज किया गया था उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ चालीस में लाया गया था, वो कौन सा लैंग्वेज यूज किया था? मशीन लैंग्वेज यूज किया था, याद रखिए, ठीक है, machine language, not both language, machine assembly नहीं, only machine language. The second generation computer year पूछ दिया किस, देखिए यूपीपीएससी में आया हुआ, दो हज़ार अठारह में आया हुआ, ठीक है, तो डेट पूछा है। देखिए फर्स्ट जनरेशन बोलेगा, देखिए क्या बोले, सेकंड पूछा ना, तो सेकंड था संतावन से बासठ, क्या था सेकंड संतावन से बासठ, ये इसका आंसर थ्री हो जाएगा। देखिए फर्स्ट पूछेगा तो उन्नीस सौ चालीस उन्नीस सौ छप्पन फर्स्ट है, ठीक है, सेकंड हो जाएगा उन्नीस सौ संतावन उन्नीस सौ बासठ, और थर्ड हो जाएगा उन्नीस सौ तिरसठ उन्नीस सौ बहत्तर, क्या उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर थर्ड जनरेशन बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें वैक्यूम यूज किया गया था, इसमें ट्रांजिस्टर यूज किया गया था, इसमें IC engine, IC integrating circuit IC को यूज किया गया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए S S C C G L दो हज़ार अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए second generation computer can be characterized largely by their use of, second generation क्या ट्रांजिस्टर, अभी बोले transistor, first generation vacuum, second generation, generation transistor और थर्ड में integrated circuit. Speed of first generation computer was in millisecond, ये क्वेश्चन आ चुका है, मिली सेकेंड बोलते हैं इसको। चलिए time sharing, time sharing become possible in generation of computer, time sharing become कौन सा जनरेशन में हुआ था? सेकंड जनरेशन में, जिसमें सेकंड जनरेशन में जिसमें ट्रांजिस्टर यूज होता है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ कितना, उन्नीस सौ संतावन से लेकर तिरसठ में, ठीक है, बता चुके हैं पहले क्वेश्चन में। देखिए third generation computer, third generation computer year पूछा कौन था? तिहत्तर से बहत्तर, उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर थर्ड जनरेशन।
चलिए। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी और ICs were started to be used which of the generation third generation बता चुके हैं, क्वेश्चन आता है यहाँ से। देखिए I B P S P O दो हज़ार सोलह आ चुका है। बैंकिंग देखिए दोस्तों, कोई भी एग्जाम देने जाइए तो बैंकिंग का क्वेश्चन जरूर देखे जाइए, ठीक है। जितना भी कंप्यूटर बैंकिंग, जितना भी क्वेश्चन कंप्यूटर का बैंकिंग एग्जाम पूछा गया ना उसको जरूर देखे जाइएगा, क्वेश्चन वहीं से उठ के आते हैं, बैंकिंग वाला एग्जाम में आता है, ठीक है। तो ये सब S S C railway वगैरह सब एग्जाम में, और जो स्टेट पी एस सी वगैरह देते हैं वहाँ से डायरेक्ट आई बी बैंकिंग का क्वेश्चन उठ के आता है वहाँ से, ठीक है। Chip is a common nick name, chip is a common nick name of किसका, इंटीग्रेटेड सर्किट, आईसी को बोलते हैं चिप, ठीक है। चलिए अड़तीस का क्या है, तो I integrated circuit three the right answer. चलिए आगे देखते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी और chips use computer made of semiconductor, question आ चुका है। सेमीकंडक्टर कौन इसमें, silicon, four the right answer. Who developed integrated chip, IC कौन डेवलप किया है, तो किल्बे द्वारा किया गया था। कौन, किल्बे द्वारा किया गया था, ठीक है। Three the right answer. A complete electronic circuit with transistor and other electronic component of a small silicon chip is called, is called integrated circuit. PC are considered fourth generation and contain क्या, माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर। चलिए फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम, सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर, और थर्ड जनरेशन में आईसी, और फोर्थ जनरेशन में माइक्रो प्रोसेसर्स। The fifth generation computer do not have, जैसे fifth generation computer do not have क्या, स्पीड, स्पीच रिकग्निशन, ये तो था, गलत बात है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये भी था, वेरी लार्ज स्केल इंटेलिजेंस ये भी था, वैक्यूम ट्यूब्स नहीं था, याद रखिएगा। फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब फर्स्ट जनरेशन में था, ठीक है, फिफ्थ जनरेशन में नहीं था, तो फोर is the right answer. चलिए फर्स्ट जनरेशन वैक्यूम ठीक है, सेकंड जनरेशन ट्रांजिस्टर ठीक है, थर्ड जनरेशन आईसी और फोर्थ जनरेशन माइक्रो प्रोसेसर। देख लीजिए इसको ऑप्शन फर्स्ट का, फर्स्ट का थ्री, सेकंड का first, B two is the second, second is the right answer. A small and cheap computer built into several home application are which type of mainframe, mini computer, micro computer, non, तो माइक्रो हो जाएगा, ठीक है। पैंतालीस का थ्री हो जाएगा, पैंतालीस का थ्री हो जाएगा micro computer. Desktop and personal computer are also known as क्या बोलते हैं, माइक्रो कंप्यूटर उसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं माइक्रो कंप्यूटर। डेस्कटॉप और पर्सनल कंप्यूटर को माइक्रो कंप्यूटर बोलते हैं इसको। चलिए computer that are portable and convenient to use for user who travel are known as laptop, उसको लैपटॉप बोलते हैं। लैपटॉप देखते हैं सुविधा तो ले जाने ले आने के लिए लैपटॉप इसको, इसको बोलते हैं उसको, ठीक है।
Which of the following uses a hand held operating system? Super computer, personal computer, laptop, PDA. उसको पीडीए बोलते हैं। क्या? Hand held operating system PDA बोलते हैं। तो पीडीए का फुल फॉर्म क्या है सर? तो पीडीए का फुल फॉर्म बता दीजिए क्या है? Personal, personal digital, personal digital assistant. क्या है? पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट बोलते हैं इसको, पीडीए का फुल फॉर्म है ये, ठीक है। क्या है? Personal digital assistant. Palm top computer is also known as, palm top computer is also known as, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं palm top computer is also known as hand held computer बोलते हैं इसको, याद रखिए, hand held computer. Four is the right answer. Which of the following is a small processor based on computer designed to be used by one person at a time? ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं? तो ऑप्शन चार देख लीजिए, उसको बोलते हैं पर्सनल कंप्यूटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पर्सनल कंप्यूटर। देखिए दोस्तों, हम लोग पचास क्वेश्चन किए हैं, ठीक है, तो हम लोग डेली रात को एक वीडियो करेंगे, डाल देंगे, ठीक है। नौ से दस बजे के बीच में एक वीडियो डालेगा, आप लोग जरूर देखिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने आप में एग्जाम करके, खास करके जो झारखंड सचिवालय का लड़का है जरूर देखिएगा इसको, ठीक है। झारखंड सचिवालय के ज़्यादा फोकस कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छा पोस्ट है, और हम लोग झारखंड जी, झारखंड जी का स्टैटिक क्वेश्चन भी साथ में चला रहे हैं, सुबह डाल रहे हैं डेली, उसमें चालीस पचास उसमें भी करते हैं और कंप्यूटर में साथ में चला रहे हैं, ठीक है। तो चैनल में नहीं जुड़ेंगे तो जुड़ जाइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा, ठीक है। चलिए ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।